दी ये प्रोडक्ट आपने कहाँ से लिया, इसका लिंक शेयर कर दीजिए, इसका साइज़ क्या है, इसकी क्वालिटी कैसी है, इस टाइप के कमेंट मैं लगातार रिसीव कर रही थी। सो फाइनली आपकी ही रिक्वेस्ट पे ये वीडियो मैं लेके आई हूँ। Hello friends, welcome and welcome back to my channel Pooja style corner. मैं पूजा इस चैनल पर वो चीज़ें शेयर करती हूँ जो आपसे और आपके घर से जुड़ी हुई है। तो ये आपकी ही रिक्वेस्ट पे मैं लेके आई हूँ Meesho home decor haul part one. Actually product बहुत सारे हैं जिसकी वजह से मैं आपके साथ ये दो पार्ट में शेयर करूँगी। सेकेंड पार्ट भी मैं जल्दी ही अपलोड कर दूँगी। तो यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल बटन को भी प्रेस कर देना ताकि वीडियो के नोटिफिकेशन आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो। वैसे तो ये सारे प्रोडक्ट मैंने इंडिविजुअली शॉर्ट वीडियो में शेयर किए हैं, हो सकता है आप लोग शॉर्ट वीडियो नहीं देखते, मैं वहाँ पर भी हर प्रोडक्ट की लिंक या कोड वगैरह शेयर कर देती हूँ। तो चलिए फर्स्ट प्रोडक्ट से स्टार्ट करते हैं। मैंने सारे प्रोडक्ट की जो इंफॉर्मेशन है इस तरीके से नोटबुक में नोट डाउन कर ली है ताकि आपको प्रॉपर तरीके से रिव्यू दे पाऊँ। एंड सेकेंड चीज़, ये जो प्रोडक्ट है सारे मैंने एक साथ नहीं खरीदे हैं, जैसे जैसे मेकओवर आ रहे थे जो चीज़ की मुझे नीड लगी वो चीज़ें मैंने खरीदी है। तो मुझे पहले से पता है कि मैं इतने टाइम से यूज़ कर रही हूँ तो इसकी क्वालिटी कैसी होगी, तो आपको प्रॉपर रिव्यू मिलेगा। फर्स्ट प्रोडक्ट की बात करूँ तो मुझे लगता है इसके सबसे ज़्यादा कमेंट थे कि ये कहाँ से लिया, कैसा है, लेना चाहिए या नहीं, साइज़ क्या है इसका। तो फर्स्ट प्रोडक्ट है डबल बेड एसी कंफर्टर। इसके रिव्यू भी काफ़ी अच्छे थे, मैंने जब चेक किए, मैं कोई भी चीज़ meesho से लेती हूँ प्रॉपर रिव्यू देखती हूँ, रेटिंग कितनी मिली है ये देखती हूँ, उसके बाद ही चीज़ लेती हूँ। तो मेरी ज़्यादातर चीज़ें meesho की अच्छी ही निकलती है। सबसे पहले इसकी क्वालिटी की बात करते हैं तो इसकी क्वालिटी तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी और इसे आप कम सर्दी और कम गर्मी में इजीली यूज़ कर पाएंगे। और मैं तो इसे एसी में भी यूज़ करी तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा। इसका मटेरियल काफ़ी सॉफ्ट है, पॉली कॉटन है और इसका जो थ्रेड काउंट है वो है टू थर्टी। तो इस तरीके से ये प्रोडक्ट है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि ये कलर्स मुझे काफ़ी पसंद आए और इसकी वजह से मैंने इसे लिया था। उस टाइम पर इसकी जो प्राइस थी वो थी इलेवन थर्टी थ्री रुपीज़ और अब अगर आप इसको परचेस करते हैं तो इसकी प्राइस है नाइन नाइन्टी थ्री रुपीज़। मतलब मेरे साथ ही पार्शियलिटी हुई है। उस टाइम पर इसकी प्राइस ज़्यादा थी। meesho पे ये होता ही है कि प्रोडक्ट की कब प्राइस बढ़ जाए और कब प्राइस कम हो जाए किसी को नहीं पता। तो जो भी मैं प्राइस बता रही हूँ ज़रूरी नहीं है कि अभी वो चीज़ आपको मिले। तो जब भी आपको कोई चीज़ लेना है विश लिस्ट में रखिए, अगर उस प्रोडक्ट की प्राइस कम होती है आप खरीद सकते हैं। सेकेंड प्रोडक्ट की बात करें तो इसी से मैच करते हुए कुशन कवर मैंने लिए थे। तो ये कुशन कवर मैंने अलग से लिए थे, ये उसी कंफर्ट कंफर्टर के साथ में नहीं आए थे। तो ये जो कुशन कवर है इनका जो साइज़ है वो सिक्सटीन बाय सिक्सटीन है।
और मुझे इसके क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी। रेगुलर बेस पे यदि आप इसको यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। मैंने इनको वॉश भी कर लिया है, इनका कलर भी फेड नहीं हुआ, काफ़ी अच्छा है। मटेरियल वही आपको देख सकते हैं, सेम मटेरियल है। ऐसा लग रहा था कि मैंने एक ही सेलर के पास से ये वाला प्रोडक्ट लिया है। तो इसका जो साइज़ है सिक्सटीन बाई सिक्सटीन है। इसके साथ मुझे ये पाँच के सेट में मिले हैं। अभी इसकी जो प्राइस है वो है वन फिफ्टी सिक्स रुपीज़ और जो मैंने परचेज़ किया था वो था वन सिक्सटी वन रुपीज़। तो meesho पे ये चीज़ें होती है कि जब आप चीज़ें खरीद लेते हो उसके बाद में प्राइस कम हो जाती है और जब तक आप विश लिस्ट में रखते हो ना उसकी प्राइस कम होती ही नहीं है, पता नहीं क्यों ऐसा क्यों करते हैं। नेक्स्ट प्रोडक्ट की बात करूँ तो ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है। बहुत ही मिनी छोटी छोटी सी जो है होम डेकोर जयपुरी टाइल्स। ये जो टाइल्स है बहुत ज़्यादा आजकल ट्रेंड में है। बहुत टाइम से मैं सोच रही थी कि कुछ ना कुछ होम डेकोर में ऐसा डीआईवाई बनाती हूँ जिसमें ये छोटी टाइल्स मैं यूज़ करूँ। तो मैंने जो पहले मंगवाई थी वो येलो कलर में मंगवाई थी, बट मुझे नहीं, ग्रीन कलर में मैंने मंगवाई थी, तो ग्रीन तो मुझे रिसीव हो गई। और इनका जो साइज़ है वो पहले मैं आपको बता देती हूँ, टू इंटू टू, मतलब इतनी छोटी छोटी साइज़ में आपको मिलेगी, ज़्यादा साइज़ आपका बड़ा नहीं रहेगा इसका। तो आराम से आप किसी होम डेकोर में इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने फर्स्टली इसको ग्रीन कलर में मंगवाया, तो ग्रीन कलर तो मुझे मिल गया, बट सेकंड मैंने pink कलर में ऑर्डर किया था, एकदम बेबी pink कलर था, बहुत ही प्यारा सा, बट वो कैंसिल, उन्होंने ऑर्डर कैंसिल कर दिया, जिसकी वजह से फिर मैंने येलो कलर में मंगवाया। तो मुझे तो ये बहुत ही क्यूट लगी। और इनका जो प्राइस है वो मैं आपको बताती हूँ। इनका प्राइस जो अभी है वो है वन फोर्टी एट रुपीज़ और मैंने जब परचेज़ किया था तो वन फोर्टी रुपीज़ में मैंने लिया था। तो देखा कुछ चीज़ों में मुझे लगा कि मैं बाद में लेती तो अच्छा रहता, या कुछ चीज़ें ऐसी है जिनका प्राइस बढ़ भी गया है। तो यहाँ पर meesho में कोई गारंटी नहीं है कि आपको सेम प्राइस पे सारी चीज़ें मिलेगी। हो सकता है अभी मैं जो प्राइस बता रही हूँ जैसे आप चेक करो बढ़ जाए या कम हो जाए, तो विश लिस्ट में आप ज़रूर प्रोडक्ट को रखा कीजिए। अब बारी आती है कि मैंने इन्हें कैसे यूज़ किया। तो इसका एक प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो मैंने बनाया है अपने चैनल पर। मेकओवर किया था एक कॉर्नर का, जहाँ पर मैंने एक पुरानी मेरी कैबिनेट को मेकओवर किया था, उसमें मैंने इन टाइल्स को यूज़ किया है। नॉर्मली किसी भी स्ट्रॉन्ग एडेसिव के साथ इसको आप स्टिक कर सकते हैं। आप प्रॉपर एक बीच में मिरर लगाकर साइड में इस तरीके से ये टाइल्स ऐड कर सकते हैं। आपकी किसी भी पुरानी चीज़ को इन्हेंस करना है, कैबिनेट वगैरह पे आप यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे तो ये काफ़ी पसंद आई है। अगर आप डीआईवाई करते हैं तो आप इनको ज़रूर परचेस कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रोडक्ट की बात करें तो रिसेंट ही मैंने अपना लिविंग रूम मेकओवर शेयर किया था, जिसमें मैंने ये vase vase whatever you call जो भी आप कहते हैं, तो ये मैंने यूज़ किया था। इसका भी कमेंट आया था कि ये आपने कहाँ से लिया, बहुत ही क्यूट है, बहुत ही प्यारा है। तो ये मैंने meesho से लिया है और बहुत ही कम प्राइस में मुझे ये मिल गया और इसकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है।
आपको ऐसा लगेगा कि इसके फ्लावर रियल है। तो ये जो आर्टिफिशियल प्लांट मैंने लिया है, इसका जो वेस है वो ग्लास का बना हुआ है। आई थिंक अगर ये गिरेगा तो टूट जाएगा, तो आपको थोड़ा सा केयरफुली इसको यूज़ करना होगा। और इसके साथ मुझे दो स्टिक फ्लावर बंच आई थी, बहुत रियल फ्लावर लग रहे थे। साइज़ थोड़ा छोटा है बट मुझे लगता है बहुत ही प्यारा रहेगा अगर आप इसको आपके सेंटर टेबल पे रखेंगे या आप डाइनिंग एरिया में रखेंगे या किसी सेल्फ में आप इसको डेकोर करते हैं तो ये काफ़ी अच्छा लगेगा। और इसकी साइज़, इसके जो मटेरियल की बात करें तो सिंथेटिक, ये जो फ्लावर वगैरह है सिंथेटिक मटेरियल में ऑब्वियसली। और इनकी जो प्राइस अभी चल रही है वो है थ्री नाइन्टी फाइव रुपीज़ और मैंने लिया था इसको थ्री एटी टू रुपीज़ में, तो थोड़े कम प्राइस पे मैंने लिया है। आप ज़रूर विश लिस्ट कर सकते हैं। मुझे ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा लगा है, आप ज़रूर इस प्रोडक्ट पे जा सकते हैं। नेक्स्ट प्रोडक्ट की बात करें तो ये पूरे हॉल वीडियो में मेरा फेवरेट है और मैंने ये एक शॉर्ट वीडियो में भी बताया था कि मुझे इसकी क्वालिटी कितनी ज़्यादा अच्छी लगी है। ये है dining table runner. Dining table runner मैंने मंगवाया ज़रूर था, पर मैंने इसे डाइनिंग टेबल पे ना लगा के मैंने ये कैबिनेट जो मैंने अभी आपको बताया कि मैंने इसको डीआईवाई किया था, इसके ऊपर मैंने इसको लगाया है। ये डाइनिंग टेबल रनर इतना ज़्यादा कलरफुल है, इतने प्यारे कलर्स है इसके, मुझे इतना बढ़िया लगा। आप बिना सोचे समझे इसको ख़रीद सकते हैं। इसमें एक दो कलर और भी है, आप उस पर भी जा सकते हैं, अपनी कलर अपनी कलर थीम के अकॉर्डिंग चीज़ें ले सकते हैं। तो मुझे इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी लगी। इसका जो मटेरियल है कॉटन है, इसका जो साइज़ है वो 12 बाई थर्टी सिक्स इंचेस है, जो कि बहुत अच्छा साइज़ है। आप आराम से अपने डाइनिंग टेबल पर इसको स्प्रेड कर सकते हैं, कहीं और पर किसी कैबिनेट पे स्प्रेड कर सकते हैं। क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, टेन में से टेन पॉइंट मैं इसको दूंगी। और इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी जो प्राइस है वो है, फ़िलहाल अभी इसकी प्राइस कम हो गई है, टू फिफ्टी थ्री रुपीज़ में ही आपको मिल रहा है, और जबकि मैंने इसको थ्री थर्टी सिक्स रुपीज़ में मंगवाया है। मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं सोच रही हूँ कि इसमें एक और कलर है वो मंगवा लूँ, देखते हैं। लेट्स प्रोडक्ट की बात करें तो ये है नेट कर्टन्स।
नेक्स्ट
अभी तक मैंने इसको किसी भी होम डेकोर में या मेकओवर में यूज़ नहीं किया है। सबसे पहले प्रोडक्ट मैंने इस घर में इसी को मंगवाया, बट मुझे बाद में समझ में नहीं आया, मेरी सारी प्लानिंग चेंज हो गई और मैंने ये कर्टन्स यूज़ नहीं किए। बट कहीं ना कहीं मैं इसे यूज़ करूँगी। लेट्स सी किस तरीके के मेकओवर में मैं इसको यूज़ कर सकती हूँ। और ये कर्टन्स मुझे इतने ज़्यादा अच्छे लगे, इतने कम प्राइस में इतने अच्छे कर्टन्स आपको मिल सकते हैं। आ, उसके बाद इनकी जो मटेरियल की बात करूँ तो इनका जो मटेरियल है वो पॉलिस्टर मटेरियल है। सेवन फीट के डोर पर आप इजीली इसको हैंग कर सकते हैं और साथ में ये आपको दो के पैक में मिलेंगे, मतलब दो के सेट में आपको ये मिलेंगे। और इनकी जो अभी फ़िलहाल प्राइस थोड़ी हाई हो गई है, इनकी जो प्राइस है वो है टू टू हंड्रेड सिक्स रुपीज़ और मैंने जो परचेज़ किए थे वन सिक्सटी टू रुपीज़ में, तो दो के सेट में मुझे मिला। मुझे तो लगता है कि एक सौ साठ रुपये में दो कर्टेन्स आपको इस तरीके से शेयर कर्टेन, नेट कर्टेन मिल रहे हैं। pink कलर के ये कर्टेन्स है, मैं आपको दिखा देती हूँ क्योंकि मेरे पास इसकी कोई क्लिप्स नहीं है, तो मैं थोड़ा सा वेट कीजिए, मैं आपको दिखाती हूँ। तो इस तरीके के ये शेयर कर्टेन्स है, यू कैन सी, बहुत ही प्यारे हैं और इसमें बहुत सारे कलर्स है। आपको स्काई ब्लू, येलो, क्रीम, इस टाइप के सारे कलर्स मिल जाएंगे। आपको जो भी कलर चाहिए। आपको ऐसी जगह पे लगाना है जहाँ पर आपको कर्टेन्स की ज़रूरत नहीं है, पर ऐसा फील आए कि हाँ यहाँ पर कर्टेन्स है, तो आप इस टाइप के शेयर कर्टेन लगा सकते हैं। मुझे लगता है बहुत ही प्यारे हैं। छोटे-छोटे से बीच में आप देख सकते हैं हार्ट वगैरह बने हुए हैं। तो इस तरीके से इसकी लेंथ है सेवन फीट। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो ज़रूर ले सकते हैं। फ़िलहाल तो इसकी प्राइस थोड़ी सी मुझे ज़्यादा लग रही है, क्वालिटी अच्छी है, पॉलिस्टर मटेरियल है, बट आप इसको विश लिस्ट कर लीजिए, जैसे ही कम हो ऑर्डर लगा दीजिए। मैं तो यही करती हूँ। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करती हूँ और आपको लगता है कि थोड़ा सा भी आपके लिए ये हेल्पफुल हो रहा है, अगर आपको चीज़ें पसंद आ रही है या मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं, और यदि आप मेरे मेकओवर वीडियोस देखते हैं वो पसंद आ रहे हैं, तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि और भी अच्छे कंटेंट मैं लेके आने वाली हूँ और भी अच्छे अच्छे मेकओवर मैंने प्लान करके रखे हैं। नेक्स्ट प्रोडक्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट प्रोडक्ट की बात करूँ तो ये एक home decor, as a home decor आजकल बहुत ट्रेंड में है। ये है डेकोर वॉल ब्रैकेट्स, जो मैंने रिसेंट ही दो मेकओवर में मैंने इन्हें यूज़ किया है। तो ये जो ब्रैकेट्स होते हैं वॉल ब्रैकेट्स, मैंने तो बहुत सिंपल ख़रीदे हैं क्योंकि मुझे सिर्फ अपने लैंप हैंग करने थे। ऑलरेडी मैंने हैंग कर दिया है तो फ़िलहाल मेरे हाथ में तो नहीं है। तो ये जो ब्लैक कलर के हैं और इनका साइज़ काफ़ी अच्छा है और बहुत स्ट्रॉन्गली आप किसी भी चीज़ को इस पे हैंग कर सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि मैंने लैंप लगाए हैं तो आप लैंप ही लगाएं। मैंने सेकंड जो मेकओवर था उसमें मैंने इस तरीके की एक वुडन प्लाई इस पर रखी थी और मेरा मैंने सारी चीज़ें डेकोर की थी। तो वहाँ पर भी इस तरीके से आप इन ब्रैकेट्स का यूज़ कर सकते हैं और बहुत सारे यूज़ है। आप सोचिए, आपको गार्डन में यदि इसको यूज़ करना है, आपकी बालकनी में यूज़ करना है, किसी प्लांट को हैंग करने के लिए यूज़ करना है, तो मल्टीपल यूजेस हैं इसके। अगर आप सोचेंगे तो मुझे लगता है कि आपके पास ये ब्रैकेट्स ज़रूर होना चाहिए। इसमें बहुत वैरायटी मिल जाएगी, बहुत सारी डिज़ाइन मिल जाएगी। तो ये जो ब्रैकेट्स मैंने लिए थे चार के सेट में आए थे और इनका जो अभी फ़िलहाल प्राइस है वो थ्री हंड्रेड नाइन रुपीज़ है और मैंने जब खरीदे ख़रीदा था तो वो ख़रीदा था मैंने टू सिक्सटी वन रुपीज़ में। तो अभी प्राइस थोड़े से हाई ज़रूर हो गए हैं, बट आप विश लिस्ट कर सकते हैं। इसमें बहुत वैरायटी मिल जाएगी। मेरे बहुत सिंपल है, आप चेक करेंगे तो आपको बहुत वैरायटी मिलेगी अलग-अलग डिज़ाइन की, और हो सकता है डिज़ाइन बड़े या ब्रास में भी आपको मिल जाएंगे।
तो जैसे डिज़ाइन अच्छी होगी ऑब्वियसली इनका प्राइस भी बढ़ जाएगा। और मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा, हो सकता है मैं फ्यूचर में और अच्छे ब्रैकेट्स मंगवाऊं, क्योंकि होम डेकोरेशन में इस टाइप की चीज़ें बहुत काम में आती है किसी भी चीज़ को हैंग करने के लिए, किसी भी एरिया को इन्हेंस करने के लिए। कई बार ऐसा होता है कि हमें समझ में नहीं आता कि मैं यहाँ पर इसको किस तरीके से हैंग करूँ। वॉल में तो हम डायरेक्ट नेल्स लगा के हैंग कर सकते हैं, बट आप चाहते हैं कि वॉल से थोड़ा दूर हट के ये चीज़ हैंग हो पाए, तो इस टाइप के ब्रैकेट्स आप यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो, ये थे मेरे प्रोडक्ट जो मैंने अपने मेकओवर्स में यूज़ किए हैं। सब प्रोडक्ट के जो कोड है या लिंक है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। इसका सेकंड पार्ट यदि मिस नहीं करना चाहते तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, और वीडियो यदि पसंद आया है तो इसे लाइक कर देना और बेल बटन को प्रेस कर दिया करो, क्योंकि बेल बटन प्रेस नहीं करोगे फिर बोलोगे आपके वीडियो आते हैं हमें पता ही नहीं चलता। बेल बटन प्रेस करने का मतलब यही है कि जब भी मैं कोई वीडियो आपके साथ शेयर करूंगी आपको तुरंत ही उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो बेल बटन का प्रेस करने के लिए मैं बार-बार यूं ही नहीं बोलती हूँ, इसका एक रीज़न है। तो वीडियो को यदि आपको पसंद आए लाइक तो करना ही है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और ऐसे ही अपनी लाइफ में कुछ क्रिएटिव करते रहिए। और हॉल वीडियो अगर और चाहते हैं देखने, मैंने बहुत सारी चीज़ें होम डेकोर की अमेज़ोन से भी मंगवाई है, तो फ्यूचर में हो सकता है आपको अमेज़ोन हॉल वीडियो भी देखने के लिए मिले। तो अपना ध्यान रखिए, अपने आसपास के लोगों का ध्यान रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye and take care.